गाइस हम लोग डिस्कस करेंगे पूर्वी बारहसिंघा के बारे में, या फिर इसे eastern swamp deer कहा जाता है। तो ये जो swamp deer है गाइस, अभी इसके नंबर्स बहुत तेजी से गिर रहे हैं। ऑफिशियल्स का कहना यह है कि ये जो eastern swamp deer जो हम लोग को देखने को मिल रहे हैं 2018 में 907 हुआ करते थे और अभी लेटेस्ट एस्टिमेशन के अकॉर्डिंग पाया गया कि इनके नंबर्स गिरकर 868 हो गए हैं। 907 से 868 डियर्स की संख्या में बहुत तेजी से गिरावट आ रही है। इवन एक रिपोर्ट के थ्रू ये भी बताया जा रहा है कि साउथ एशिया के अंदर पूरी तरह से ये प्रजाति जो है वो विलुप्त हो चुकी है, हर जगह से खत्म हो चुकी है। इवन काजीरंगा नेशनल पार्क और टाइगर रिजर्व में इनके नंबर जो है वो रिड्यूस हुए हैं, गिरे हैं। तो कुछ बेसिक सी जानकारी आपको बारहसिंघा के बारे में, swamp deer के बारे में पता होनी चाहिए। पहली बात तो गाइस, बारहसिंघा जो है यानी कि जैसे swamp deer हम लोग कहते हैं, ये इंडिया में काजीरंगा में पाया जाता है। काजीरंगा की एंडेमिक प्रजाति ये हम लोग को देखने को मिलती है, यानी कि वहां पर ये ज्यादातर हम लोग को अभी एट प्रेजेंट नजर आ रहे हैं। और eastern swamp deer जो है वो गाइस एक समय पर सेंट्रल कोहरा और बगोरी रेंज जो काजीरंगा की थी वहां पर भी हुआ करते थे। और आईयूसीएन की रेड लिस्ट के अंदर ये वल्नरेबल कैटेगरी में, संवेदनशील जो है वो कैटेगरी जो है सूची जो है उसके अंदर हम लोग को देखने को मिलते हैं। और आपको बता दें गाइस, उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश के ये स्टेट एनिमल है, राजकीय पशु है। तो क्वेश्चन ये भी आ सकता है मध्य प्रदेश उत्तर प्रदेश का स्टेट एनिमल कौन सा है, तो बारहसिंघा आपको ध्यान में रखना है। सेंट्रल और नॉर्थ इंडिया में और सदर्न नेपाल में ये पाए जाते हैं। और इंडिया के अंदर असम, जमुना नदी, गंगा नदी, ब्रह्मपुत्रा नदी, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश और अरुणाचल प्रदेश में ये हम लोग को नजर आते हैं, राइट, swamp deer. तो ये कुछ बेसिक इंफॉर्मेशन है eastern swamp deer से रिलेटेड जो आपको थोड़ी सी ध्यान में रखनी है।